हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। Aara Easy Arts में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? दुआ है सब मज़े में होंगे। आज मैं आपके लिए क्रोशिया से बनी टोपी और सॉक्स का वीडियो लेके आई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले हम इसमें 66 चेन बुन लेंगे। ये देखिए हमने 66 चेन बुन ली है। अब हम हर चेन में एक डबल क्रोशिया लेंगे, तो हम 66 डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए हमने ये 66 डबल क्रोशिया बुन लिया है। इसमें ये बुनने के बाद हम वाइट धागा लेंगे, फिर हम इसके एक चेन में ये लेंगे वाइट और इसको एक बार, दो बार, धागा ऊपर लेके तीन बार, धागा ऊपर लेके चार बार, फिर इसके हम तीन और फिर दो फंदे एक साथ करके इसको बुन लेंगे। इसी तरह एक चेन छोड़ के हर चेन में हम ये बना लेंगे। ये देखिए हमारे ये पूरा बन गया है। अब क्योंकि हमने एक चेन छोड़ के एक चेन में बनाया था तो हमारे ऊपर के जो चेन है वो कम हो गई है, यानी कि 66 से 33 रह गई हैं। इसलिए अब हम हर चेन में दो डबल क्रोशिया बुनेंगे। हर चेन में दो डबल क्रोशिया बुनेंगे तो हमारे फंदे फिर 66 ही हो जाएंगे। तो इस तरह से ये देखिए हमने हर चेन में दो डबल क्रोशिया बुनते हुए ये 10 लाइनें हमने बुन ली हैं। ये 10 लाइनें हैं। इसे बुनने के बाद अब हम इसको कम करेंगे, यानी कि हम क्या करेंगे, हम एक चेन में एक डबल क्रोशिया बुनेंगे, फिर हम एक चेन छोड़ देंगे और नेक्स्ट में फिर हम एक डबल क्रोशिया बुनेंगे। इस तरह से। तो ये 66, अ, जो पहले डबल क्रोशिया थे अब वो 33 रह जाएंगे। ये देखिए हमने एक लाइन बुन ली है उसकी 33। अब हम इसके हर चेन में एक डबल क्रोशिया लेंगे, यानी कि हम 33 डबल क्रोशिया बुनेंगे। इस तरह एक लाइन बुन दी और नेक्स्ट लाइन में फिर हम इसी तरह घटाएंगे। अब हम फिर एक चेन छोड़ के नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो इस तरह से हमारे पास अब ये 16 रह जाएंगे। ये 16 हो गए और यहाँ पर हमें, हमें ये जो टोपा है बंद करना है। हम इस धागे को बीच में से निकाल लेंगे और इसी धागे में अब हम सुई पिरो देंगे। ठीक है, इसमें हमने ये सुई पिरो दी है। अब हम इसमें ऐसे कच्चे की तरह ऊपर का जो साइड है ना, जहाँ पर हमारे 16 हमने डबल क्रोशिया बुने थे, वहाँ पर हम इस तरह से ये देख टाँके की तरह हम इसको सुई से इस तरह से ले लेंगे और इसके बाद हम इसे पूरा खींच लेंगे, टाइट से हम इसे खींच लेंगे। ये देखिए हमने ये खींच लिया है और ये इस तरह से हमारा ये बंद हो गया है। बंद होने के बाद हम इसको इधर से सिल देंगे। ये पूरा हम इसको अच्छी तरह से पहले टाँका हम टाइट करके लगा लेंगे।
ये देखिए हमने इसका धागा अच्छी तरह से लगा लिया है और यहाँ नीचे तक हम इसको सिल देंगे। इस तरह से हमारी ये जो टोपी है ये सिल जाएगी और इसके बाद हम इसमें लगाने के लिए फूल बनाएंगे। इस तरह से हम धागे को घुमाकर एक गोला बनाएंगे और वो जो धागा है उसको नीचे खींच के रखेंगे, अपना पकड़ के रखेंगे और इस गोले में हम दो डबल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए हमने दो डबल क्रोशिया बुना है और एक हम सिंगल क्रोशिया बुनेंगे, ऊपर धागा नहीं लेंगे, सिंगल क्रोशिया बुनेंगे। इसी तरह से हम पांच बार बुनेंगे इस गोले में। ये पांच बार हमने बुन लिया है। अब हम ये नीचे जो हमने धागा पकड़ के रखा था उसे खींच लेंगे तो ये इस तरह का एक फूल बन जाएगा। तो ऐसे हमें तीन फूल बनाने हैं। इसके बाद हमें एक बड़ा फूल बनाना है, उसके लिए हम तीन चेन बुनेंगे और चेन में शुरू में फिर एक चेन बुनकर इसको गोला सा बना देंगे। अब हम इस गोले के अंदर दस बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। दस बार हम इसके अंदर बुनेंगे। ये बुन दिया हमने दस बार। अब हम इसको आपस में मिला देंगे। ये देखिए हमने आपस में जोड़ दिया है। अब हम इसके बीच में पंखुड़ी बनाएंगे। पहले हम दो चेन लेंगे, फिर हम एक चेन के अंदर तीन बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। एक बार, दूसरी बार, ये देखिए, और इसके बाद ये तीसरी बार हमने डबल क्रोशिया बुन दिया। उसके बाद हम एक सिंगल क्रोशिया बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से ये पंखुड़ी बन जाएगी। तो ऐसी पांच पंखुड़ियाँ हम इसमें बनाएंगे, यानी कि ये फूल हम थोड़ा बड़ा बनाएंगे। ये बड़ा बन गया है। तो इसमें हम जो हमने टॉपअप तैयार किया है उसमें पहले हम इस बड़े फूल को लगा देंगे और उसके बाद इसमें हम ये धागा बीच में से निकाल के ये देखिए ये हमने इस तरह से टोपी में अटैच कर दिया है। अब हम सॉक्स बुनते हैं। सॉक्स के लिए हम ट्वेंटी सेवन चेन लेंगे। तो ये हमने ट्वेंटी सेवन चेन ले ली है। ये ट्वेंटी सेवन चेन लेने के बाद हमने हाफ डबल क्रोशिया से पूरा सॉक्स बुनना है। देखिए धागा ऊपर लिया, फिर हमने ये चेन बुनी, फिर दो लिए, फिर एक, ये तो डब, फुल डबल क्रोशिया हो गया। ऐसे हमने नहीं बनाना है, हमने हाफ डबल क्रोशिया से पूरे सॉक्स बनानी है। ऐसे चेन, फिर हमने ये लिया और तीनों को एक साथ बुन दिया। ये है हाफ डबल क्रोशिया। चेन में डाला धागा ऊपर, तीनों एक साथ बुन दिए। चेन धागा ऊपर लिया, अंदर डाला, तीनों एक साथ। इस तरह से ये हाफ डबल क्रोशिया। <coughs> सॉरी। फिर ये देखिए ये मैंने वाइट वाला भी पहले टोपे में बता दिया था, इसलिए इसको इसमें मैंने नहीं बताया है। इसी तरह से वाइट हम डाल देंगे और फिर सब चेन जो वाइट के बीच में दो हाफ डबल क्रोशिया, दो दो हाफ डबल क्रोशिया डालते हुए हम इस लाइन को कंप्लीट कर देंगे। तो हमारे फिर ये ट्वेंटी सेवन फंदे तैयार हो गए हैं। अब हम थर्टीन इधर रखेंगे, थर्टीन दूसरी साइड बुनेंगे। ये देखिए हम ये अब थर्टीन डबल क्रोशिया बुन लेंगे। ये हमने थर्टीन बना लिए हैं। तो बीच में जो एक रह गया था उसमें हम चार बार डबल, हाफ डबल क्रोशिया बुनेंगे। हम चार बार इसमें एक ही खाने में हम चार बार डालेंगे। तो इस तरह से हमारे ये फंदे बढ़ जाएंगे, चार फंदे हर लाइन में बढ़ जाएंगे। और फिर हम ये चार बुनने के बाद हर चेन में इसी तरह डालेंगे। देखिए इधर अब फिफ्टीन हो गए, बीच में फिर फोर बढ़ गए इधर। अब हमने इधर जब बुनते आएंगे हम तो इनके ऊपर फिफ्टीन रह जाएंगे, बीच में फिर हम चार बुनेंगे। इसी तरह से दो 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 दोनों साइड में बढ़ते जाएंगे। हम बीच में हर बीच के उसमें ये देखिए इस तरह बढ़ते बढ़ते हमारे अब हमने ये पांच बार बढ़ा दिए हैं। अब हम इसे नहीं बढ़ाएंगे और इसी को आगे चार लाइनें हम हाफ डबल क्रोशे की बुन लेंगे। ये हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसको सिल देंगे। ये देखिए सिलने के बाद जो हमने वो फूल बनाए थे तीन, एक हमने टोपे में लगाया, दो हम इधर सॉक्स में लगा देंगे। ये देखिए हमारी ये टोपे और सॉक्स तैयार हो गई है और ये हमारी गुड़िया ने इसे पहन भी लिया है। देखिए अगर आपको ये पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि मैं इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो आपके साथ शेयर करती रहूँ। Thank you for watching.